नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज मैं आपको वो तरीके बताने वाला हूं, वो फॉर्मूला बताने वाला हूं, जिस फॉर्मूले को यूज कर कर आप अपने घर के लिए जो कमेंट मुझे आते हैं कि कौन सा NVR हम लें, कौन सा आईपी कैमरा लें, मेरा 100 मीटर का डिस्टेंस है या फिर चार कैमरे मुझे चाहिए तो कौन सा NVR बेस्ट होगा, इस तरह के काफ़ी सवाल आते हैं। इस सवाल के आंसर अब आपको खुद मिल जाएंगे और आप खुद से सिलेक्ट कर पाएंगे, क्योंकि मैं जो फॉर्मूला आपको मैं बताने वाला हूं, इस फॉर्मूले को अगर आप यूज़ करेंगे तो निश्चित तौर पर आप बेहतरीन सिक्योरिटी सिस्टम परचेज कर पाएंगे, बिल्कुल सस्ते में, आपके लिए जो ज़रूरत है उसको ध्यान में रखकर। जी हाँ, तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो। शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि NVR को सिलेक्ट करने के पहले आपको जो चार तरीके हैं, चार फॉर्मूला है, चार आधार है, उस पर आपको अपने नीड को तौलना होगा कि उस नीड को ये NVR फुलफिल करता है या नहीं करती है। तो देखिए कैसे, मैं आपको चार फॉर्मूला बताता हूं। पहला डिस्टेंस वाइज आपको जो आधार है, पहला डिस्टेंस के आधार पर अब मैं कैटेगरी वाइज अलग कर दूंगा। उसके बाद कैमरे की क्वालिटी के आधार पर, तीसरा है इनकमिंग बैंडविड्थ के आधार पर, और चौथा है स्मार्ट फीचर्स के आधार पर। ये चार आधार है जिस पर कि आपको तौलना है और उस आधार पर जो NVR फिट बैठता है वो NVR आप परचेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको डिस्टेंस वाइज में बताता हूं। अगर आपका डिस्टेंस यानी कि कैमरा 100 मीटर के अंदर आप कैमरे को लगा रहे हैं, जी हाँ, 100 मीटर के अंदर कैमरे को आप लगा रहे हैं आईपी कैमरा, तो आपके लिए जो सबसे सस्ता वाला इकोनॉमिकल सीरीज वाला NVR है वो परफेक्ट है। सेवन डब्ल्यू जीरो फोर या जीरो एट, सोलह में ये नहीं आते, चार और आठ में आते हैं। एन आई डैश ई वन या इसमें क्यू वन भी आता होगा सेवन डब्ल्यू वाले में, तो आप वो भी परचेस कर सकते हैं। इसके बाद अगर 100 से 300 मीटर के डिस्टेंस के अंदर आपको कैमरे लगाने हैं आईपी कैमरे, तो आप सेवन सिक्स या seven P zero four zero eight one six N I dash Q one वाला NVR आप लगा सकते हैं, वो परफेक्ट है। अगर आपका नीड इससे ज़्यादा डिस्टेंस के लिए यानी कि 300 मीटर के ऊपर है तो आपको जाना होगा बिल्कुल से सेवन सिक्स या seven P zero four zero eight one six N I dash K one वाले सीरीज। लेकिन याद रखिएगा कि बहुत ज़्यादा अगर डिस्टेंस है, यानी कि NVR से आपके कैमरे का डिस्टेंस 500, 600, 700, 800 मीटर के डिस्टेंस में आप लगा रहे हैं, तो आपको पीओई स्विच पर भी ध्यान देना होगा। इसके साथ साथ आपको इससे अपग्रेड सीरीज पर जाना होगा। मैं आज उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं सबसे सस्ता और डोमेस्टिक लेवल पे घर के लिए जो यूज़ आप करना चाह रहे हैं उस पर मैं बात कर रहा हूं। तो ये तीनों लेवल के NVR को सिलेक्ट करने का ये तरीका है। अब बात करते हैं कैमरे की क्वालिटी के आधार पर आप कैमरा कौन सा लगा रहे हो, टू एम पी लगा रहे हैं, फोर एम पी लगा रहे हैं, सिक्स एम पी लगा रहे हैं या एट एम पी लगा रहे हैं, उस पर निर्भर करता है। अगर आप टू एम पी का कैमरा लगा रहा है, सिंगल लाइन का कैमरा लगा रहा है, तो फिर आपके लिए कोई ज़रूरत नहीं है हैवी लेवल का आपको NVR लेने का। आप इकोनॉमिक सीरीज के seven W zero four zero eight N I dash E one या क्यू वन वाला NVR आप ले सकते हैं। लेकिन अगर आप फोर एम पी से एट एम पी के बीच का कैमरा आप लगाने जा रहे हैं, सिंगल लाइन और डबल लाइन का कैमरा लगाने जा रहे हैं, तो फिर आपको सेवन सिक्स या seven P zero four zero eight या one six N I dash Q one वाला आपको NVR लेना होगा। लेकिन अगर आपको रियल फोर के चाहिए तो आपको एट एम पी रियल चाहिए, तो एट एम पी सभी पोर्ट में सपोर्ट करना है, तो सेवन सिक्स या seven P zero four zero eight one six N I dash K one वाला आपके लिए सूटेबल है। तो याद रखिएगा, मैंने पिछले वीडियो में आपको मैंने बताया था कि क्यू वन और के वन में क्या अंतर है, आप देख लीजिएगा, क्लियर समझ में आ जाएगा आपको। इसके बाद बात आता है इनकमिंग बैंडविड्थ की। देखिए, इनकमिंग बैंडविड्थ एक अप्रॉक्स मान लीजिए आप बैंडविड्थ का जब चार्ट आईपी कैमरा का आप नेट पर डालेंगे तो आपको सभी कैमरे के मिल जाएंगे। एक नॉर्मल मैं आपको बताता हूं कि टू एम पी का फाइव एम बी पी एस के आसपास का जो है बैंडविड्थ होता है, एक एवरेज कम ज़्यादा होती रहती है। तो अगर आप टू एम पी के चार कैमरा लगा रहे हैं या आठ कैमरा लगा रहे हैं, तो मान लेते हैं आठ कैमरा लगा रहे हैं, तो आठ दूना सोलह, सोलह एम बी पी एस। तो यहाँ पर आप इको वाला भी लगा लेते हैं, सेवन डब्ल्यू वाला भी लगा लेते हैं NVR, तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा अपग्रेड आप होना चाहते हैं कि नहीं, थोड़ा बेहतर बीच में अगर एवरेज आप लेना चाहते हैं कि नहीं, बहुत महंगा नहीं और बहुत सस्ता नहीं, तो बीच में आप क्यू वन वाला आप ले सकते हैं, वो बेहतर है। लेकिन अगर आप टू एम पी से ऊपर जा रहे हैं, जैसे कि कैमरे के बारे में मैंने आपको बताया, कैमरे की क्वालिटी के आधार पर, तो आपको क्यू वन या के वन वाला लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब बात करते हैं स्मार्ट फीचर के आधार पर। अगर आपको कोई भी स्मार्ट फीचर नहीं चाहिए, सिंपल आपको कैमरा देखना है, कैमरे क्वालिटी पर ज़्यादा निर्भर है, तो आप सेवन डब्ल्यू वाले इकोनॉमिकल सीरीज वाला आप NVR ले सकते हैं, या फिर आप क्यू सीरीज वाला NVR ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी उतने स्मार्ट फीचर्स वगैरह आपको नहीं देखने को मिलते। लेकिन अगर आपको स्मार्ट फंक्शंस वगैरह ज़्यादा चाहिए होते हैं, जैसे intrusion detection, line crossing detection, password protection, watermark वगैरह, इसके साथ साथ आपको स्मार्ट फीचर्स वगैरह, स्मार्ट सर्चेज वगैरह चाहिए, फेस डिटेक्शन वगैरह चाहिए, ऐसे और भी कई जो भी स्मार्ट फीचर्स वगैरह आपको चाहिए होते हैं, तो आपको के सीरीज में जाना होगा। यानी कि अगर बजट को ध्यान में देखें कि अगर बजट जो उसके सस्ता लेवल पर अगर आप सोचें तो तीन तरह के NVR है, सेवन डब्ल्यू वाला, इकोनॉमिकल सीरीज वाला, क्यू वन वाला और के वन वाला। तो इस तीनों को मैंने एक अलग-अलग आधार पर बांटने की कोशिश की, जहां पर आपके लिए सबसे परफेक्ट जो NVR बनता है वो NVR आप ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, इससे आपको काफी लाभ मिलेगी सिलेक्ट करने में कि NVR को कैसे सिलेक्ट करते हैं। कल मैं आईपी कैमरे से रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा कि सस्ता आईपी कैमरा या फिर आपके ज़रूरत के आधार पर जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं वो बेवजह के फीचर्स वगैरह लेके क्या फ़ायदा, तो वो कैसे सिलेक्ट करें, क्या फॉर्मूला, मैं उस पर बात करूंगा कल। तो वीडियो में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।